Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, हमारे ecommerce Application का ये सिक्सटीन्थ पार्ट है और इस पार्ट में हम लोग सीखने वाले हैं एडमिन सर्विसेज और एडमिन के लॉगिन करने के लिए कुछ हम टी एस कोड लिखने वाले हैं, ठीक है। उससे पहले मैं आपको एक बार रिकॉल करवा दूं कि पिछले वीडियो में हमने यहाँ पे जो नैव बार था उसको कंडीशन बेस्ड राउटिंग दिया था और अगर जब साइन इन होगा सेलर तो सेलर के बिहाफ पे हमारा नैव बार आएगा, अगर बायर लॉगिन होगा तो बायर के बिहाफ पे हमारा नैव बार आएगा, अगर Admin Login होगा तो एडमिन के बिहाफ पे यहाँ पे आना चाहिए। लेकिन अभी तक हमने एडमिन के लिए ना लॉगिन देखा ना सर्विसेज देखा, तो पहले हम एडमिन के लिए भी अपना सर्विसेज बना लेते हैं और लॉगिन कर लेते हैं। उसके बाद जाके हम फिर बाकी डैशबोर्ड पे वर्क करेंगे, प्रोडक्ट सेक्शन पे वर्क करेंगे, चेकआउट पे वर्क करेंगे और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इसके अंदर, उन सारे मॉड्यूल पे हम लोग वर्क करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं, सबसे पहले आपको विजुअल स्टूडियो कोड दिखा दें। पिछले वीडियो में हमने हेडर पे आया था और यहाँ पे सारी चीज़ें हमने फिक्स की थी और नैव बार पे हमने कंडीशन वाइज नैव बार यूज़ किया था, ठीक है। और पिछले वीडियो में हमने लैंग्वेज को हटा दिया है। अब लैंग्वेज को हम एकदम लास्ट में ही शिफ्ट करेंगे क्योंकि लैंग्वेज से हो सकता है प्रोजेक्ट बीच में कहीं कोई प्रॉब्लम आ जाए जिसकी वजह से रन ना हो, तो उस वजह से इसको हम लास्ट में ही देखेंगे, कवर करेंगे, ठीक है। अभी के लिए हम इसी को लेके चलते हैं, ओके। तो बाकी सारी पैनल को हम यहाँ से करते हैं क्लोज़, यहाँ से भी क्लोज़ और ये क्लोज़, ठीक है। इसको कर देते हैं कोलैप्स, कोलैप्स और शेयर्ड फोल्डर को भी करते हैं कोलैप्स। आ जाते हैं एडमिन फोल्डर पे, ठीक है। ये हमारा एडमिन कंपोनेंट है। एडमिन कंपोनेंट के अंदर हमारे ऑलरेडी Admin dashboard component है, Admin Login component है एंड सर्विस कंपोनेंट है और यूजर कंपोनेंट है, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर हम सबसे पहले सर्विस पे आते हैं और एडमिन सर्विस पे आ जाते हैं और यहाँ पे हम एडमिन सर्विस को राइट करते हैं कोड, ठीक है। एडमिन सर्विस में बेसिकली सबसे पहले हमें करना क्या है, यहाँ पे हम सबसे पहले कुछ यूआरएल्स बनाएंगे, ठीक है, कुछ सर्विसेज इंजेक्ट करेंगे और उसके बाद हम इसके सर्विस लिखने वाले हैं, ठीक है। और एडमिन के बिहाफ पे क्या क्या सर्विसेज होनी चाहिए, मतलब क्या क्या सर्विस वो प्रोवाइड कराएगा with the help of H T T P, वो सारी चीज़ मैं समझाने वाला हूँ, वो सारी चीज़ पे हम डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। चलो सबसे पहले यहाँ पर हम कुछ वेरिएबल क्रिएट कर लेते हैं। पहला वेरिएबल हम यहाँ पे पब्लिकली क्रिएट करेंगे, तो यहाँ पे हम डिफाइन कर देते हैं पब्लिक यूज़र अंडरस्कोर यूआरएल। ये हमारा यूज़र का यूआरएल होगा। बेसिकली यूज़र की यूआरएल के लिए हमें करना कुछ नहीं है, वही हमारा एच टी टी पी। चलो एच टी टी पी जाने दो, मैं आपको अपने टर्मिनल पे दिखाता हूँ। ये रहा, यहाँ पे आप देख सकते हो ये रहा हमारा यूआरएल। इन तीनों यूआरएल को बेसिकली मैं कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने कॉपी कर लिया और अभी इसको हम तीन, तीनों को पेस्ट कर देते हैं।
अब आप सोच रहे होगे कि मैंने इसको ऐसे क्यों पेस्ट कर दिया, ठीक है। इसको मैं करता हूँ डबल कोट में और यहाँ मैं देता हूँ, डिफाइन करता हूँ public user underscore U R L is equal to, ठीक है, ये एरर दूर हो गया, ये हमारा पब्लिक के लिए यू आर एल हो गया। ओके, नाउ <clears throat> यहाँ पे वन फॉरवर्ड स्लैश और ऐड कर देता हूँ। अब इसको भी मैं करता हूँ डबल कोट में और यहाँ पे इक्वल साइन असाइन करता हूँ। आफ्टर दैट यहाँ पे लिखता हूँ पब्लिक और पब्लिक के बाद यहाँ पे मैं देता हूँ product U R L, product underscore U R L, ठीक है। और यहाँ पर भी हम इसको फॉरवर्ड स्लैश देते हैं और सेम इसी तरीके से इसको भी हम करते हैं, ऑर्डर सेक्शन को भी हम यहाँ पर डबल कोट में यहाँ इक्वल असाइन करते हैं। और इससे पहले मैं लिखता हूँ पब्लिक ऑल यूज़र, ठीक है। यहाँ पे बेसिकली मैं यूज़र और ऑल यूज़र में थोड़ा सा एक डिफरेंट है, वो भी आप कवर कर लोगे, समझ जाओगे, ठीक है। तो पब्लिक को थोड़ा सा पहले मैं एज ए सीक्वेंस में रखूँगा, यूज़र सॉरी ऑल यूज़र लिखता हूँ, ज़्यादा बेटर रहेगा, ऑल अंडरस्कोर यूज़र, ओके। और यहाँ पर अभी मैंने जो चेकआउट लिख रखा है, इसको चेकआउट नहीं, इसको हम यूज़र ही रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश हम इम्प्लीमेंट नहीं करने वाले हैं, क्यों नहीं कर रहे हैं वो आप समझ जाओगे बाद में, ठीक है। अभी जब आगे आगे कोड करेंगे ना तो आप अपने आप समझ जाओगे। राइट क्लिक करते हैं, इसको थोड़ा सा एक बार फॉर्मेट कर लेते हैं, थोड़ा सीक्वेंस में हो जाए, परफेक्ट। अब हम आते हैं अपने, इसको टर्मिनेट आप करना हो कर सकते हो, टर्मिनेट करना एक स्टैंडर्ड होता है और इसका भी टर्मिनेशन का भी एक अपना काम है जावास्क्रिप्ट में, ठीक है। आप इसको समझना होगा तो मैं इसको बता दूंगा आपको आराम से। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं कंस्ट्रक्टर के अंदर मैं इंप्लीमेंट करने वाला हूँ API service. As you know API service हमने बनाया था, ठीक है। तो इसको जो मैं चेक कर दूँगा प्राइवेट प्रॉपर्टी के थ्रू करूँगा, API service colon API service, ठीक है, जो कि कोर के अंदर हमारा सर्विसेज मैंने लिखा था, आप लोग को याद हो, आई होप कि याद होगा आपको, ठीक है। अब यहाँ पर हम एक मेथड बनाएंगे अपने यूज़र डैशबोर्ड डेटा के लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ लिखता हूँ यूज़र डैशबोर्ड डेटा, ठीक है। और यहाँ पर सिंपली हम रिटर्न कराएंगे value, return this dot A P I service dot, हमारा जो ए पी आई सर्विस के अंदर गेट यू आर एल होगा, गेट, और इस गेट यूआरएल के अंदर हम क्या पास करेंगे, this dot user, user URL, ठीक है, this dot user URL. ये क्या करेगा, हमें यूज़र का यूआरएल प्रोवाइड कराएगा। अब यूज़र के यूआरएल जब यहाँ पे आएगा और इस एपीआई के अंदर जाएगा, वहाँ पे गेट मेथड से जो भी डेटा लाएगा वो इसके थ्रू बाईपास करेगा हमारे एडमिन डैशबोर्ड पे, ठीक है। इसको और अच्छे से हम आ, समझाएंगे अभी जब लॉगिन पैनल लिखेंगे, डैशबोर्ड लिखेंगे ना, तब आप इसको और अच्छे से समझ जाओगे, ठीक है। अभी ये समझ लो कि यूज़र डेटा के लिए हम यहाँ पर ये एपीआई एक यूआरएल फायर कर रहे हैं, ये एपीआई फायर कर रहे हैं, ठीक है। सेकंड पे आते हैं, प्रोडक्ट डैशबोर्ड डेटा भी हमें चाहिए, तो हम यहाँ लिखते हैं प्रोडक्ट डैशबोर्ड डेटा, ठीक है। प्रोडक्ट डैशबोर्ड डेटा के लिए हम सेम एज बिल्कुल वही सही करेंगे, return this dot API service dot, और यहाँ पे भी हमें गेट मेथड यूज़ करना है, और यहाँ पे भी हमें this dot product URL use करना है, क्योंकि हमें प्रोडक्ट का डेटा चाहिए तो हम यहाँ पे प्रोडक्ट यूआरएल यूज़ कर लेंगे। आफ्टर दैट यहाँ पर आपको ऑल यूज़र भी चाहिए, तो ऑल यूज़र, और ऑल यूज़र में हम return this dot API service dot get, और यहाँ पर हम यहाँ पर अभी आपको एक चीज़ दिखाते हैं, दिस डॉट ऑल यूज़र, ठीक है। बट यहाँ पर एक चीज़ है, अगर आपको ऑल जब रिटर्न कराओगे ना तो ऑल डेटा में किसी भी टाइप का डेटा हो सकता है, तो you must be use observable. हमेशा याद रखना, जब आपको मल्टीपल टाइप का डेटा हो सकता है, किसी भी तरीके के डेटा आपको ऑब्जर्व करके रिटर्न कराना हो, तो आप ऑब्जर्वेबल एनी यूज़ करना मत भूलना, जिससे कि आपका डेटा हैंडलिंग बहुत अच्छी हो जाएगी, ठीक है। डेटा हैंडल करना बहुत आसान हो जाएगा। बट यहाँ पर <clears throat> ये चीज़ इसलिए मैं बता रहा हूँ कि अगर पिछले वीडियो में हमने बहुत सारे वीडियो में प्रोजेक्ट में मैंने ऑब्जर्वेबल एनी टाइप का बनाया हूँ, तो कुछ लोग का अभी भी कन्फ्यूजन रहता है कि ऑब्जर्वेबल एटलीस्ट वर्क कैसे करता है। तो ये एक आर एक्स जे एस का पार्ट है, ये क्या करता है, हमारे यू आर एल के पार्ट को मतलब एनालाइज करता है, एनालाइज करने के बाद उसके सारे के सारे डेटा को ऑब्जर्व करता है। ऑब्जर्व करना मतलब आप समझ सकते हो किसी भी डेटा की ऑब्जर्वेशन कि कौन सा डेटा किस एरिया पर रखा है, कैसा रखा है, ठीक है, उसकी की वैल्यू, पेयर्स, इन सारी चीज़ को मैनेज करता है, देखता है, उसके बाद ऑब्जर्व करके तब डेटा को रिटर्न करता है, ठीक है। उसके बाद आप डेटा को सब्सक्राइब करते हो। तो इन सारी चीज़ों का बहुत ध्यान रखना, क्योंकि बहुत सारे इंटरव्यू में भी पूछे जाते हैं और लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, उसको बता ही नहीं पाते कि डेटा ऑब्जर्वेबल का मतलब क्या होता है, ठीक है।
तो आई होप कि आपको इतनी सी मतलब छोटे से बात में समझ में आ गई होगी। अगर नहीं समझ में आ रही है तो इन सारी चीज़ के लिए ना एक प्रॉपर मैं एक फॉर्म बनाऊंगा, आप लोग उस पर मतलब अ, अपनी वोटिंग करना, तो उसी हिसाब से हम वीडियो बना दिया करेंगे सेपरेटली। मैं व्हाट्सअप ग्रुप पे भी डाल दिया करूँगा और इन सारी चीज़ों पे जैस-, जैसे मुझे लगेगा कि हाँ मेरे ऑडियंस ज़्यादा हैं, मुझे देखने वाले ज़्यादा हैं, तो मैं उस पर सेपरेटली बहुत ब्रीफ में बहुत फुल्ली एक्सप्लेन करके बताऊँगा और रियल लाइफ में भी एग्जांपल इम्प्लीमेंट करके बताऊँगा, ठीक है। ओके, नाउ तो ये रहे सारी इन सारी चीज़ों का डेटा, ठीक है। ऑल यूज़र भी हमने सब्सक्राइब कर लिया, सॉरी ऑल यूज़र को रिटर्न कर लिया, ऑल प्रोडक्ट को प्रोडक्ट सारे रिटर्न कर लिया और यूज़र को भी रिटर्न कर लिया। अब बात आती है अगर जब आपको ऑल यूज़र में डेटा पास करना होगा तो उस केस में क्या करोगे। तो यहाँ पर लिखता हूँ add user, sorry add user करना होगा बाई एडमिन के थ्रू। एडमिन मान लो हो सकता है रजिस्टर करे डेटा, तो उस केस में आपको सिंपली यहाँ यूज़ करना है return this dot A P I service dot get method, और इस गेट मेथड में हम सिंपली पास करेंगे this dot user U R L, नहीं सॉरी एक गलती हो गई, यहाँ पर जब ऐड करेंगे तो मतलब डेटा इंसर्ट करेंगे तब हम क्या लेंगे पोस्ट मेथड, और इस पोस्ट मेथड में हमेशा याद रखना यहाँ पे आर्गूमेंट जाएगा, और आर्गूमेंट में हमने क्या बनाया था यूज़र अंडरस्कोर डी टी ओ, अगर आपको याद हो तो पिछले वीडियो में जब यूज़र रजिस्ट्रेशन फॉर्म बनाया था तो उसी तरीके से यहाँ पे पहला आर्गूमेंट होगा this dot user U R L, second होगा हमारा यूज़र डी टी ओ, ठीक है। उसके बाद हमारा ये डेटा पास होगा। अब यहाँ पे एरर आ रहा होगा कि ये किस टाइप का है, ये तो हमने बताया नहीं है, तो इनको बता दो कि भैया ये डेटा जो है आप इसको बता सकते हो एनी टाइप का है, या आप चाहो तो अपने यूज़र मॉडल जो है उसके थ्रू भी डेटा बाईपास करा सकते हो। अभी मैं बता दे रहा हूँ कि यह एनी टाइप का है डेटा, यहाँ पे कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो हमारा ऐड यूज़र एडमिन भी ऐड कर सकता है यूज़र को। नेक्स्ट आते हैं, अब मान लो एडमिन किसी सिंगल यूज़र डेटा को देखना चाहे, किसी भी सिंगल यूज़र डेटा को, तो उसके लिए हम यहाँ पे एक मेथड बनाते हैं, पहले कमेंट पास कर देते हैं, get data of individual user, ठीक है। और यहाँ पे हम देंगे सिंगल यूज़र, और इस सिंगल यूज़र का मेथड को हम रीड करेंगे with the help of user ID. तो यहाँ पे आप सिंपली दे दो यूज़र अंडरस्कोर आईडी। भाई सिंपल सी बात है, किसी सिंगल यूज़र को रीड करने के लिए आपको उसकी आईडी की ज़रूरत होगी। तो return this dot API service dot get method and इस गेट के अंदर हमने क्या लिखा था, this dot this dot user URL comma user ID. और जो यू ये आईडी जो होगा हमेशा नंबर टाइप का होगा, सिंपल सी बात है। तो ये हम दे देते हैं नंबर। अब यहाँ पे आ रहा है एरर कि हमें H T T P assignable parameter type of number. Okay, कोई नहीं, हम यहाँ पे एनी टाइप का नंबर में यूज़र आईडी में भाई हो सकता है टेक्स्ट भी आ सकता है, कैरेक्टर भी आ सकता है, तो हम इसे दे देते हैं कि हमारा एनी टाइप का कुछ भी डेटा हो सकता है। तो आप उसके भी यहाँ पे हमारा डेटा यूज़र सिंगल यूज़र को हमें फेच करके दे दो, ठीक है। एंड सेम थिंग अगर हमें किसी डेटा को अपडेट करना हुआ, ठीक है, तो अपडेट करने के लिए भी हमें डेटा चाहिए। मान लो एडमिन चाहे कि किसी यूज़र को अपडेट कर दूँ मैं, उसका कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन है जिसे अपडेट कर दूँ, तो उसके लिए हमारा एडमिन भी कर सकता है। तो यहाँ लिख देता हूँ update data of individual user, ठीक है। और यहाँ पे हम देने वाले हैं एडिट यूज़र, और इस एडिट यूज़र में हम दो आर्गूमेंट पास करेंगे। पहला यूज़र आईडी जो कि होगा एनी टाइप का, सेकंड यूज़र डीटीओ जो कि होगा हमारा एनी टाइप का, ठीक है। यहाँ पे मल्टीपल रिकॉर्ड्स हम भाई सिंपल से पास करेंगे, और यहाँ मल्टीपल जब रिकॉर्ड्स पास करेंगे तो हमें इसके डेटा के ऑब्जर्वेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जिससे कि हमें डेटा हैंडल करने में प्रॉब्लम ना हो। तो मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पे एनी टाइप का होगा और यहाँ रिटर्न करा लेंगे this dot A P I service dot put, और इस पुट पे मैं सिंपली पास करूँगा this dot user U R L plus user I D, ठीक है। एंड सेकेंड आर्गूमेंट हमारा क्या हो जाएगा, यूज़र डी टी ओ। परफेक्ट। तो हमारा क्या सर्विस में बना कि जब हमें ऐड करना होगा कोई डेटा, इंसर्ट करना होगा तो हमें सिंगल आर्गूमेंट पास करना होगा, बट अगर जब एडिट करना होगा तो हमें दो आर्गूमेंट पास करने होंगे। जब हमें डेटा फेच करना होगा मतलब गेट करना होगा तो विदाउट एनी आर्गूमेंट के भी आप डेटा ले सकते हो और साथ में आर्गूमेंट दे के भी ले सकते हो। बिना आर्गूमेंट मतलब ऑल डेटा फेच करना और आर्गूमेंट दे के डेटा फेच करना मतलब कोई सिंगल रिकॉर्ड्स फेच करना, ठीक है। इस चीज़ को हमेशा रख लो, ये बहुत पॉइंट वाली बात है।
उसके बाद नेक्स्ट पे आते हैं, एक और बचा है, मान लो कोई यूज़र डिलीट करना चाहे, एडमिन कोई यूज़र को डिलीट करना चाहे तो यहाँ देते हैं डिलीट यूज़र सिंपल सा, और सिंपली यहाँ पे हम मेथड बनाएंगे delete user parenthesis curly bracket open and close return, और इसको भी तो हम यूज़र आईडी के थ्रू ही डिलीट करेंगे, तो आप सिंपली यूज़र आईडी आर्गुमेंट यहाँ ले लो। उसके बाद this dot A P I service dot delete और यहाँ this dot user U R L plus user I D, ठीक है। बस आपको इतना सा ही काम करना है और बहुत ज़्यादा कुछ नहीं करना, इतने में आपका सारा का सारा काम हो जाएगा, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे कि हमने यहाँ पर ऑल यूज़र पे हमें कुछ भी फॉरवर्ड स्लैश की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और क्योंकि यहाँ पे हमें ऑल यूज़र चाहिए तो ये पूरा यूज़र ला देगा। और यहाँ फॉरवर्ड स्लैश की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि हमें कॉन्कनेट करना था यूज़र आईडी को साथ में, तो इसलिए फॉरवर्ड स्लैश के साथ आईडी लेके जाएगा तभी आपको डेटा रिटर्न करके ला के दे पाएगा, ठीक है। अब इस फाइल को करते हैं सेव। हमारा एडमिन का सर्विस बन के तैयार हो गया है। इसे करते हैं क्लोज़ और ओपन करते हैं अपने एडमिन के लॉगिन पैनल को, और आ जाते हैं अपने टाइप स्क्रिप्ट पार्ट पे, और थोड़ा सा हम यहाँ पे टाइप स्क्रिप्ट लिख लेते हैं एडमिन के लॉगिन का, ठीक है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम ना हो तो, ठीक है। तो चलो सबसे पहले हम यहाँ पर इम्प्लीमेंट ऑन इनिट करेंगे। उससे पहले यहाँ पे आपको कॉमन्स मॉड्यूल ऐड करना मस्ट है। Don't forget to use commons module. उसके बाद यहाँ पे जो भी फॉर्म यूज़ करोगे आप उसको यूज़ करना ज़रूरी है। तो मैं यहाँ पे दोनों फॉर्म ही फ़िलहाल ऐड कर लेता हूँ, reactive forms module and forms module and H T T P client also, ठीक है। तो मैंने चार चीज़ यहाँ पे इंपोर्ट कर लिए हैं, ठीक है। अगर आपको प्रॉब्लम हो तो आप इसे फिक्स कर सकते हो, but something went wrong there. चलो एच टी टी पी क्लाइंट अभी हटा लेते हैं। अभी हम इसको यूज़ करेंगे, आप बिल्कुल परेशान मत होना। हालांकि यहाँ पे हमें एच टी टी पी का काम ही नहीं, क्योंकि सर्विसेज में हमने ऑलरेडी लिख लिए हैं, तो हम यहाँ पे डायरेक्ट उस सर्विस को ही कॉल कर लेंगे, ठीक है। तो आ जाते हैं यहाँ पर, हम यहाँ सबसे पहले इम्प्लीमेंट कर लेते हैं भैया ऑन इनिट को, ऑन इनिट को, ठीक है। और यहाँ बना लेते हैं कंस्ट्रक्टर, कंस्ट्रक्टर, और साथ ही साथ यहाँ पे बना लेते हैं एक एन जी ऑन इनिट N G on init, ठीक है। नाउ सबसे पहले तो यहाँ पे हम एक छोटा सा वेरिएबल लेंगे जो कि हमें साइन इन फॉर्म के लिए चाहिए होगा। तो यहाँ सिंपल से लिखेंगे sign in form value, form value, और ये जो होगा हमारा एनी टाइप का होगा, but it must be an object, ठीक है, ये एक ऑब्जेक्ट टाइप का होगा। उसके बाद मैं यहाँ पे एक लेता हूँ यूज़र अंडरस्कोर डेटा, जो कि एनी टाइप का होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक, ये हो गया। अब कंस्ट्रक्टर पे हम क्या-क्या इंजेक्ट करने वाले हैं चलो देख लेते हैं। सबसे पहले हम प्राइवेट प्रॉपर्टी के साथ हम यूज़ करेंगे राउटर को। So simply router colon router, हमने राउटर ऐड किया, कॉमा यूज़ करूँगा, प्राइवेट, और यहाँ पे यूज़ करने वाला हूँ login service colon login service. आप लोग को याद हो मैंने शेयर्ड फोल्डर के अंदर बनाया था। देखो जो जैसा यूज़ करता जाऊँगा इंपोर्ट होता जाएगा, इसको मुझे बताने की ज़रूरत नहीं आई थिंक, क्योंकि ऑलमोस्ट हम आप लोग ने काफ़ी वीडियो फॉलो किया होगा मेरा, क्योंकि मैं बहुत प्रोजेक्ट बनाता आ रहा हूँ, बहुत सारे प्रोजेक्ट वीडियो पड़ा है, आप कोई सा भी देख लो उठा के, सब पे आपको कुछ ना कुछ सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। बस इतना ही अभी हम इंपोर्ट करते हैं। अब आ जाते हैं हम अपने एन जी ऑन इंट के बाहर, और यहाँ पर हम एक सिंपल सा मेथड बनाने वाले हैं, बहुत छोटा सा, बहुत सिंपल सा, कोई इसमें डाउट नहीं होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको, और एक सिंपल सा मेथड ही लिखेंगे, बस हो गया, ठीक है। पहले लिखते हैं ऑन सबमिट, ठीक है, सबमिट साइन इन, ये हमारा एक मेथड है। और इस मेथड पे सबसे पहले simply this dot login service dot, अब यहाँ पर हम एक Admin Login नाम का मेथड बनाया था, आप लोग को याद हो, Admin Login. अब इसके अंदर हम मैसेज पास करेंगे this dot sign in form value dot user email, user email, ठीक है, and comma second this dot sign in form value dot, यहाँ पे हम देंगे यूज़र पासवर्ड, जैसे ऑल्ट जेड करते हैं वर्ड रैप हो जाए। ये दो हम वैल्यू भेजेंगे, डॉट सब्सक्राइब कर लेंगे। सब्सक्राइब करने के बाद क्या होगा, हमारे पास डेटा मिलेगा, तो हम यहाँ पे डेटा लेंगे, एरो फंक्शन यूज़ करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे दिस डॉट यूज़र डेटा के अंदर सारा डेटा यूज़ कर लेंगे। सारा डेटा ले लिए। अब हमारे पास जो भी डेटा सब्सक्राइब करके लाया इस यूज़र डेटा वेरिएबल के अंदर डाल दिया, ठीक है। अब यहाँ पे हम एक कंडीशन फिर से लगाने वाले हैं, इफ़ This dot user data, अगर इस यूज़र डेटा डॉट लेंथ, अगर इसकी length sorry L E N G T H, अगर इसका लेंथ इज इक्वल इक्वल वन है, ठीक है, लेट सपोज अगर इसका लेंथ है, मतलब इसके एरे में कुछ ना कुछ वैल्यू आई है, तो आप क्या करो, session storage dot set item, फिर से यहाँ पे आइटम सेट करो। क्या सेट करो, सिंपल सा की है user underscore session underscore ID. पहली चीज़ आईडी सेट करो और उसकी आईडी में क्या सेट करोगे, ये तो हो गया की, और वैल्यू में उसमें सेट करो दिस डॉट यूज़र डेटा के ज़ीरो इंडेक्स में जो भी हो उसकी आईडी सेट कर दो, ठीक है। पहला चीज़ सेट कर दिया मैंने, यहाँ पे अब टर्मिनेट कर दो। सेम बिल्कुल इसको आप चाहो तो कॉपी कर सकते हो, कॉपी करो, इंटर करो, पेस्ट, और दू-, दूसरे वाले में आपको क्या देना है, रोल, और यहाँ पर आपको सिर्फ रिप्लेस करना है आईडी की जगह पर कि इसका रोल भी यहाँ पे सेट कर दो। जब ये दोनों चीज़ सेट हो जाए तो उसके जस्ट बाद आओ और टाइप करो this dot router dot navigate by U R L, navigate by U R L करो और सिंपली आप कहाँ पहुँचा दो इसको, एडमिन के डैशबोर्ड पे। आप लोग समझ गए होंगे, एकदम सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, इससे ज़्यादा सिंपल हो सकता है आपको कोई बता ले, पर मुझे नहीं लगता, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं, एल्स कंडीशन में देते हैं, मान लो उसकी लेंथ रही ही ना, वन वन हो ही ना, मान लो अनडिफाइंड आ जाए या नल आ जाए या वैल्यू ही सही ना रहे, गलती से आ जाए, तो यहाँ पे सिंपली एक अलर्ट करा दो कि invalid data, invalid valid response, ठीक है। सेकंड, जब यहाँ पर आप करा लोगे तो उसके बाद फिर से एक बार आप यहाँ पर चाहो तो कंसोल कराना हो तो करा सकते हो, लेकिन कंसोल करा ही लो ज़्यादा सही रहे, क्योंकि आपको एरर वगैरह पता चलता रहेगा। कंसोल लॉग में दिस डॉट यूज़र डेटा को आप यहाँ पे कंसोल करा ही लो, ठीक है। उसके बाद इस वाले जब डेटा सब्सक्राइब करते हो तो आप कर, करली ब्रैकेट ओपन करते हो, तो हमेशा याद रखना ये जो करली ब्रैकेट क्लोज होता है यहाँ पर, यहाँ पे आप सर्वर का एरर कैच करा सकते हो। सिंपली कॉमा यूज़ करो, कॉमा यूज़ करने के बाद आपको लिखना है एरर, एरो बैक फंक्शन के साथ, बस हो गया। अब आप यहाँ पे लिख दो कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे पहले की दो अपना खुद का माई एरर, कॉमा यहाँ पे यही वाला एरर का वेरिएबल पास कर दो। तो ये क्या करेगा, ये सर्वर द्वारा रिस्पॉन्स जो लाता है एरर का, उस एरर को यहाँ पे दिखा देगा ये, ठीक है। और उसके बाद आप इसको सेव कर दो, आपका मेथड बनके तैयार हो गया है, ठीक है। तो आज के वीडियो में हमने सीखा किस तरीके से एडमिन का सर्विस बनाते हैं। एडमिन में user dashboard, product dashboard, all user dashboard, साथ में ऑल यूज़र का डेटा कैसे ऐड यूज़र कैसे करेगा, डेटा को यूज़र का डेटा एडिट कैसे करेगा, यूज़र का डेटा अपडेट कैसे करना है, यूज़र का डेटा कैसे डिलीट करना है, इन सारे चीज़ का सर्विस हमने बनाया। उसके बाद जाके हमने लॉगिन का टाइप स्क्रिप्ट फाइल में अपने मेथड हमने राइट कर दिए हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लॉगिन फॉर्म बनाएंगे और अपने एडमिन के डैशबोर्ड पे रिडायरेक्ट करा के देखेंगे कि सक्सेसफुली रिडायरेक्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा। और सक्सेसफुली रिडायरेक्ट हो जाने के बाद देखेंगे कि हमारे नैव बार पे क्या-क्या मेनू दिखता है, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कोई डाउट होता है इसमें तो कमेंट ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें। आपका प्यार बहुत अच्छा लगता है जब आप वीडियो को लाइक करते हो और आप सपोर्ट करते हो और आप हमें नए नए टॉपिक्स बताते हो, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं इन सारे टॉपिक्स का एक एक्सेल फाइल बना रहा हूँ, उसमें मैं आपको उसके बिहाफ पे मैं वीडियो बनाता रहूँगा आगे, और आप लोग का सपोर्ट मिलता रहेगा। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Keep practice, keep coding, take care guys.